आज हम बना रहे हैं स्वादिष्ट बेसन का हलवा जो मिठाई से भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो इसके लिए हम पहले गैस में कढ़ाई को गर्म कर लेंगे और तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ देसी घी का यूज़ किया है। आप चाहे तो वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन देसी घी का स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे लिया है मैंने बेसन, मैंने थोड़ा ज़्यादा बेसन लिया। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा बेसन ले सकते हैं और इसे घी में डाल के आराम आराम से इन्हें भुनते जाएँ। और इन्हें तब तक भुने जब तक कि ये हल्के सुनहरे रंग की नहीं हो जाती। धीमे आंच में आपको याद रहे, आँच एकदम धीमी रखनी है आपको और बेसन को भुनते रहना है कंटिन्यू जब तक कि इसका रंग ना बदल जाए। और इसे तेज़ करने से ये ऊपर से तो इसका कलर बदल जाएगा, लेकिन ये अंदर से कच्ची रह जाएगी और इसका स्वाद अच्छा नहीं आएगा। तो इसलिए आराम से इसे पेशेंस के साथ कम करके आँच को इसे भूनते रहें, आप बीच बीच में चलाते रहें जब तक कि इसका रंग ना बदल जाए। जैसे मैं आगे दिखाऊंगी कि इसका रंग कैसे थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। बिल्कुल भी जलाना भी नहीं है और कम भी नहीं रखना है। तो देख रहे हो कि धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है और थोड़ा सा पंद्रह बीस मिनट जैसे आपको लग जाएगा इसको आराम आराम से भुनने में। एकदम आंच को धीमी रखनी है आपको और इसे भुनते रहना है। और ये हलवा बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर अच्छे से बन गई ना तो इसके सामने सारी मिठाइयाँ फीकी हो जाती है। यहाँ देख रहे हो कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन सा हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी मेरे बच्चों को थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद है तो मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा चीनी भी रख सकते हो। मैंने उसी प्लेट से, जिस प्लेट से मैंने बेसन लिया था उसी से मैंने चीनी भी दिया है और उसी से एक प्लेट मैं दूध का यूज़ करूँगी। और यहाँ ची पानी की जगह मैंने दूध का यूज़ किया है और इससे हलवे का स्वाद जो है ना कई गुना बढ़ जाता है। तो आप चाहो तो यहाँ पे पानी भी डाल सकते हो, लेकिन दूध के साथ बना के देखना बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। दूध थोड़ा सा कम ही डालना और इसे दूध डालने के बाद बिल्कुल ही चलाते रहना। चलाने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी हो जाएगी और ये आपका हलवा अब रेडी है खाने के लिए। तो ये अब रेडी है, अब इसे परोस सकते हो और अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट के साथ आप इसे सर्व कर सकते हो। तो लीजिए, तैयार है आपका स्वादिष्ट बेसन का हलवा। मैंने यहाँ बादाम के साथ इसे सर्व किया है, तो आप अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट्स के साथ सर्व कर सकते हो। कैसी लगी आपको वीडियो? अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।